हेलो दोस्तो हिंदिय अंड़ोई टिप्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तो अगर आप एक अंड़ोईड फोन यूज करते हैं और यूटूब पर वीडियो देखना पसंद करते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही जादा खास होने वाली है आज मैं आपको यूटूब एप की 5 सीकेरेट सेटिंग के बारे में बताऊंगा जो आपके यूटूब एप में हैं लेकिन आपको पता ही नहीं आप उन्हें यूज नहीं करते दोस्तो अगर आप आप आज इस वीडियो को एंड तक देख लेते हैं यूटूब एप की 5 गुपत सेटिंग को सीक लेते हैं तो फिर आपको यूटूब एप पर वीडियो देखने में पहले से ज़ादा मज़ा आएगा और वीडियो को आप पहले से ज़ादा इंजॉय कर पाएंगे जी हाँ दोस्तो यूटूब एप में कहीं सारी सेटिंग्स होती है इससे पहले भी मैं दो वीडियो इस पर बना चुका हूँ जिनकी अंदर मैंने कुछ सेटिंग बताई है यूटूब एप की तो उन वीडियो का अगर आप देखना चाहते हैं साथी साथ इस नोटिफिकिशन बेल को जरूर आउन कीजिए ताके जब भी मैं इसी तरह की वीडियो अपलोड करूँ तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए दोस्तो फर्स सेटिंग का नाम है कैप्शन तो इसके लिए आपको जाना है यूटूब एप में इसके बाद आपको उपर लोगो पर किलिक करना है इसके बाद आपको जाना है सेटिंग्स में यहाँ पर सबसे नीचे आपको option मिलेगा caption इससे मैं open करता हूँ अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि caption होता क्या है तो सबसे पहले यहाँ पर इस setting को मैं on करता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पर caption on हो चुका है off करता हूँ यहाँ से हड़ चुका है तो यह caption होता क्या है तो for example दोस्तों आप YouTube पर कोई ऐसा वीडियो देख रहे हैं जो आपकी भाशा में नहीं है माल लिजी आप कोई वीडियो देख रहे हैं जो कि English में है और वीडियो में सामने वाला बंदा क्या बोल रहा है क्या समझा रहा है आपको पता ही नहीं चल पा रहा है तो यहाँ पर दोस्तों आप इस caption को on करके अपनी language में उस वीडियो को समझ सकते हैं कि वीडियो में क्या समझा जा रहा है सामने वाला क्या बोल रहा है तो आपको यहाँ पर caption को on करना होगा और यहाँ पर language सेलेक्ट करना होगी तो यहाँ पर काफी सारी language है तो यहाँ पर हिंदी language भी आपको मिल जाती है जैसे मैं यहाँ पर हिंदी पर set करता हूँ आप देख सकते हैं यहाँ पर caption हिंदी हो चुका है तो अगर आप कोई ऐसा वीडियो देखते हैं जो के English में हैं और आप उसे समझना चाहते हैं हिंदी में तो यह सब टाइटल को आप on कर दीजे caption को आप on कर दीजे आपको नीचे caption दिखाई देगा आप उसे पढ़के समझ सकते हैं कि सामने वाला बंदा क्या समझाना चाह रहा है वो क्या बोल रहा है लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक कंडिशन है जो भी आप वीडियो देख रहे हैं उस वीडियो के अंदर हिंदी caption language सपोर्ट होना चाहिए तो ही आपको caption दिखाई देगा अगर वो सपोर्ट नहीं करता है उस वीडियो के अंदर हिंदी caption language नहीं है तो आपको दिखाई नहीं देगा तो इस बात का भी आपको ख्याल रखना है तो दोस्तों है ना यह कंडिशन की setting उन लोगों के लिए जो इंग्लिश वीडियो को हिंदी में समझना चाहते हैं तो इस पर एक like तो बनता ही है दोस्तों वीडियो बनाने में काफी मेनत लग दी है एक like जरूर कर दीजिए दोस्तों next setting का नाम है time watch it तो इसके लिए आपको जाना होगा YouTube app में उपर आपको लोगों पर click करना है इसके बाद आपके सामने option आज आएगा time watch it आपको इस पर click कीजिए तो दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से interface आएगा और यहाँ पर आपको YouTube बता देगा कि आज की दिन आपने YouTube पर कितने मिनट कितने घंटे वीडियो को देखा है यहाँ पर आप देख सकते हैं कल के दिन आप देख सकते हैं यहाँ पर कि आपने कितना time YouTube पर दिया है यहाँ पर आप daily average निकाल सकते हैं आपको daily average यह बता देगा कि कितना time आप YouTube पर देते हैं आपको यहाँ पर सारी details देखने के लिए मिल जाएगी अगर आप चाते हैं reminder को on करना तो वो भी यहाँ पर आप कर सकते हैं for example दिन भर में आप चाते हैं इसरी तीन घंटा YouTube को use करना तो आप यहाँ पर तीन घंटे को set कर दीजे तीन घंटे के बाद YouTube आपको बता देगा कि आपने YouTube पर तीन घंटे complete कर लिए हैं आपने तीन घंटे YouTube पर वीडियो को देख लिया है तो इस तरह से आप इन setting को use कर सकते हैं सारी चीजे सारी details देख सकते हैं कि दिन भर में आप YouTube पर कितना time देते हैं दोस्तो next setting यूटूबर के लिए काफी useful हो सकती है अगर आप YouTube पर वीडियो से अप्लोड करते हैं आपके पास DSLR नहीं है आप मुबाइल के कैमरे से ही वीडियो को shoot करते हैं तो YouTube के अंदर एक filter का option होता है जिसकी मदद से आप अपनी वीडियो की quality को काफी हद तक बढ़ा सकते हैं brightness बढ़ा सकते हैं और आपकी वीडियो की quality काफी अच्छी दिखाई देगी तो आपको जाना होगा सबसे पहले YouTube एप में अगर आप कोई वीडियो अप्लोड करना चाहते हैं तो उपर आपको इस icon पर किलिक करना है तो आपके mobile की gallery में जितनी भी वीडियो होंगी वो आ जाएंगी अपनी वीडियो की quality काफी हट तक बढ़ा सकते हैं यहां पर आप देख सकते हैं काफी अच्छी वीडियो की quality यहां पर दिखाई दे रही है तो इस तरह से आप यहाँ पर वीडियो अगर आप अपलोड करते हैं जी हाँ दोस्तो अगर आप YouTube पर गाने सुनना पसंद करते हैं लेकिन आपको गाना देखने में कोई इंट्रेस नहीं है सिर्फ आपको MP3 में सुनना है तो भी आपको वीडियो प्ले करना पड़ता होगा जिसकी वज़े से मोबाइल के बैटरी भी जल्दी खतम होती है जो आज मैं आपको एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिसकी मदद से आप YouTube के किसी भी वीडियो को audio में सुन सकते हैं वो भी background में आप अपनी mobile की screen को off करके किसी भी वीडियो को MP3 में सुन सकते हैं जी हाँ दोस्तो तो इसके लिए आपको क्या करना होगा सबसे पहले आपको जाना आप साइट पर open कर लेना है तो यहां से मैं इसे open कर लेता हूँ अब दोस्तों यहां पर जो भी गाना आप सुनना चाहते हैं उससे आपको सर्च कर लेना है तो फिलाल यहां पर मैं अपना ही वीडियो प्ले करूंगा अगर मैं कोई गाना प्ले करता हूँ तो मुझे copyright आ स दोस्तों किसी भी गाने को audio में सुनने के लिए MP3 में सुनने के लिए आपको क्या करना होगा वीडियो प्ले करने के बाद आपको इसे pause करना होगा पहले मैं इस add को skip कर दूँ अब यह वीडियो प्ले हो चुका है तो मैं इसे यहां से pause कर देता हूँ अब क्या करना है यहा से मैं आ जाते हूं होम बटन दबा कर भेक ठीक है यह आगा मैं बैक अब दोस्तों अगर मैं नोटिफिकेशन पैनल को उपन करता हूं तो आप देख सकते हैं यहांपर यह वीडियो दिखाई दे रहा हैं से मैं इसे ओन करता हूं अब देख सकते हैं यह पिल्ले हो डाटा बचेगा, आपकी मोबाइल की बैटरी बचेगी और कोई भी वीडियो आप बैक्ग्राउंड में प्ले करके MP3 में सुन सकते हैं. दोस्तों, नेक्स टेटिंग की मदद से आप YouTube के किसी भी वीडियो को बैक्ग्राउंड में प्ले कर सकते हैं. वीडियो को देखते हुए, WhatsApp चला सकते हैं, Facebook चला सकते हैं, वीडियो चलता रहेगा और आप अपना दूसरा काम भी कर सकते हैं. और यह सब काम आप बिना किसी एप्लिकेशन के कर सकते हैं. तो इसके लिए भी आपको Chrome ब्राउजर में जाना होगा, YouTube आप का यूज नहीं करना है, यहाँ पर Chrome ब्राउजर को आप ओपन कीजिए, यहाँ पर आपको YouTube को ओपन करना है, YouTube को ओपन करने के बाद ऊपर 3.00 पर किलिक करना है, और यहाँ पर आपको Desktop साइड को ओपन कर लेन नहीं से हम, एड शो हो गई, एड को सोड़ा डिसिबल कर देते हैं, यहाँ से Skip, Skip, Skip का ओप्शन आ चुका है, ठीक है, अब दोस्तों आपको क्या करना होगा, यहाँ पर जोई Zoom का ओप्शन है, आपको इस पर किलिक करना है, ठीक है, इस पर किलिक करने के बाद दोस्तों जोजर आफ हो जाएगा, और यह वीडियो बैक्गराउंड में चलता रहेगा, यह मैंने किलिक किया, आप देख सकते हैं, यह वीडियो यहाँ पर आ चुका है, अब मैं इसे कहीं पर भी रख सकता हूँ, वैलियम थोड़ा सा बढ़ा कि आपको दिखा देता हूँ, तो इस बैक्गराउंड में प्ले कर सकते हैं, इसे अगर आप बंद करना चाहते हैं, तो यहाँ से बंद भी कर सकते हैं, तो यहाँ से हम बंद कर देते हैं, इसे, यह हो गा yah cut, ठीक है, तो दोस्तो इस वीडियो पर एक लाइक जरूर कीजिए, तो उमिद करता हूँ दोस्तो पसंद आया होगा अगर आपको एक भी सेटिंग पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए वाटसब फेस्बुक पर अपने फ्रेंड के साथ शेर कर दीजिए अगर आप आगे भी इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथी साथ नोटिफिकिशन बेल को ज़रूर ओन कीजिए तो मिलते हैं अगली वीडियो में जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए टैंक यू